पहले भाग में हम लोगों ने जो घ खंड का आपका खनिज संसाधन वाला अध्याय है, इसके हम लोगों ने बारे में बात किया था पहले पार्ट में कि खनिज किसे कहते हैं, खनिजों के प्रकार के बारे में जाना था, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में क्या अंतर है, लौहयुक्त खनिज और अवलौहयुक्त खनिज में क्या अंतर है। उसके बाद फिर हम लोगों ने जाना था कार्बनिक खनिज और अकार्बनिक युक्त खनिज में क्या अंतर है। मैंने वहाँ पर बताया था ये जो है खनिज वाला क्वेश्चन ये पूछा गया है 2011 में, तो आपका क्वेश्चन ये सॉरी बच्चों 2021 में क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए इसकी आने की संभावना बहुत कम है। उसके बाद ये वाला क्वेश्चन जो पूछा गया आपका धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में क्या अंतर है, तो इसको आप लोग को 2019 में पूछा गया है बच्चों, तो दो तीन साल लगातार नहीं पूछा गया है, तो हो सकता है कि ये क्वेश्चन आए आपका। उसके बाद ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है बहुत पहले, लौहयुक्त खनिज और अलौहयुक्त खनिज में क्या अंतर है 2011, तो आई थिंक इसको आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा अच्छी तरह से, ठीक है। उसके बाद फिर जो है आपका क्वेश्चन जो है पूछा गया था आपका कार्बनिक खनिज से कि कोयला किस प्रकार का खनिज है, तो कार्बनिक खनिज है। आपको ध्यान रखना है इसके एग्जाम्पल सबको, ये दोनों एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोयला और पेट्रोलियम किस प्रकार का खनिज है, तो कार्बनिक खनिज के अंतर्गत आता है, ठीक है। इस प्रकार से मैंने बताया था, ये सब आप स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं। ये सारे जो है धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में अंतर हो गया। उसके बाद ये सब लौहयुक्त खनिज और अलौहयुक्त खनिज में क्या अंतर होता है। आइए बात करते हैं आज हम लोग आज के वीडियो में। तो आज हम लोग बात करेंगे बच्चों खनिजों की विशेषता के बारे में। उसके बाद फिर खनिजों का किस प्रकार से वितरण है, लौह अयस्क का वितरण कैसा है, लोहा का खनन कहाँ कहाँ से किया जाता है, उसके बाद मैग्नीज का जो है उत्पादन किस किस राज्यों में होता है, इस प्रकार से हम लोग बात करेंगे। पहला आ रहा है आपका कि खनिजों की विशेषताएं क्या क्या होती है। तो खनिजों खनिजें क्या होती है बच्चों, इसका वितरण क्या है भारत में असमान है, अधिक गुणवत्ता वाले खनिज कम तथा कम गुण गुणवत्ता वाले खनिज ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। तो ये तो होगा ही हंड्रेड परसेंट बच्चों। जब सोसाइटी में आप जाते हैं, किसी गांव में आप लोग प्रवेश करते हैं, तो उस गांव में आपको मिलेगा लगभग लगभग अगर आठ हज़ार बंदा रहता है बच्चों, तो उसमें जो है मुख्य रूप से आपका 200 से 400 ही बंदा ऐसा होगा जो उससे बात करके आपको अच्छा लगेगा, बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट आप फील करेंगे। बाकी जितने भी होंगे बच्चों सब क्या होंगे, मतलब कि उसकी पर्सनैलिटी सही नहीं होगी, उसको बात करने का तरीका नहीं होगा, एजुकेटेड नहीं होगा। इसी प्रकार से यहाँ पर क्या है कि जो खनिजों की जो मात्रा होती है, जिन खनिजों की गुणवत्ता अधिक होगी उसकी मात्रा बहुत कम पाई जाती है, जबकि जिन खनिजों की गुणवत्ता बहुत कम होती है वो उसकी मात्रा क्या होती है बच्चों, सबसे ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा पाया जाता है। खनिज संसाधन क्या है, समाप्य संसाधन है, याद रखना है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। खनिज संसाधन जो है ये आपका समाप्त होने वाला संसाधन है, यानी कि एक फिक्स तक चलेगा, उसके बाद फिर ये समाप्त हो जाएगा, तो इसके निर्माण में बहुत ही ज़्यादा लंबा टाइम बनता है, इसलिए इसको समाप्य संसाधन के अंतर्गत रखा जाता है। एक बार प्रयोग करके पुनः उपयोग नहीं किया जा सकता, अतः इसे संरक्षण की परम क्या होती है, आवश्यकता है। ठीक है, खनिजों का वितरण। अब हम लोग बात करते हैं कि कहाँ पर इसका कैसा कैसा वितरण है। देश का अधिकांश खनिज निम्नलिखित तीन पेटियों में पाई जाती है। अब बांट दिया है बच्चों भारत को किस पेटियों में, यानी कि पेटियों में बांट दिया है। तो तीन पेटी, एक हो गया उत्तर पूर्वी पठार, एक दक्षिण पश्चिमी पठार और तीसरा है आपका उत्तर पश्चिमी प्रदेश। ठीक है, पेटी समझते हैं मतलब कि आपका क्षेत्र, इससे समझ लीजिए पेटी मीन्स क्षेत्र, किस किस क्षेत्र प्राप्त किया जाता है। तो तीन भागों में बांटा है। पहला है आपका उत्तर पूर्वी पठार, यह देश की सबसे धनी खनिज पेटी है जिसमें छोटा नागपुर का पठार, छत्तीसगढ़ का पठार तथा पूर्वी आंध्र प्रदेश का पठार अवस्थित है। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो है आपका कौन सा है, उत्तर पूर्वी पठार। ध्यान रहेगा आपको, छोटा नागपुर का पठार कहाँ पर है आपका, झारखंड में है। छत्तीसगढ़ का पठार तो आपको मालूम ही है छत्तीसगढ़ में है। पूर्वी आंध्र प्रदेश का पठार यानी आंध्र प्रदेश में। इस पेटी में लौह अयस्क, मैग्नीज, अभ्रक, बॉक्साइट, चूना पत्थर, डोलोमाइट, तांबा, थोरियम तथा फॉस्फेट का क्या है, विशाल भंडार है। यानी कि जितने भी इम्पोर्टेंट आपका खनिज है इसका विशाल भंडार है किसमें, उत्तर पूर्वी पठार में। ठीक है, अगला है आपका दक्षिण पश्चिमी पठार। ठीक है, दक्षिण पश्चिमी पठार, ये पेटी कर्नाटक के पठार एवं निकटवर्ती तमिलनाडु के पठार पर फैली हुई है। यहाँ लौह अयस्क, मैग्नीज, बॉक्साइट आदि भारी मात्रा में पाए जाते हैं। देश की सभी तीनों सोने की खानें इसी पेटी में मौजूद हैं। यानी कि जो आपका सोने की खान है बच्चों, सोना जो उत्पादन किया जाता है तो वो इसी पेटी में उपस्थित है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, कोलार, कोलार से सोना प्राप्त किया जाता है। ये कोलार कहाँ है बच्चों, तो ये आपका कर्नाटक में, याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये ऑब्जेक्टिव में आपका पूछा गया क्वेश्चन है। तो कोलार कहाँ पर है, कर्नाटक में है। आपको, आप लोग जो है अवश्य ही मूवी दे, फिल्म देखे होंगे बच्चों के जी एफ। तो के जी एफ का जो शूटिंग है वो यहाँ पर किया गया था कोलार में। तो आपको याद रखना है कोलार से सोने की, कोलार सोने की खान है, लेकिन अभी यहाँ से उत्पादन नहीं हो रहा है बच्चों। ठीक है, लेकिन ध्यान रखना है आपको। तीसरा है आपका उत्तर पश्चिमी प्रदेश। इस पेटी का विस्तार खंबात की खाड़ी से लेकर अरावली की श्रेणियों तक है। यहाँ अनेक अलौह धातुएं जैसे चांदी, सीसा, जस्ता, तांबा आदि पाए जाते हैं। बालू पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर, जिप्सम, मुल्तानी मिट्टी, चूना पत्थर नामक आदि के भी पर्याप्त भंडार हैं। ठीक है, तो कौन सा पेटी है ये, उत्तर पश्चिमी प्रदेश। देखिए बच्चों, आप लोग को दिशा का ज्ञान अच्छी तरह से होना चाहिए। ये होता है मैं बता देता हूँ, सबसे ऊपर जो होता है ये आपका होता है उत्तर, ठीक है, इसको बोलेंगे नॉर्थ। सबसे नीचे जो होता है ये होता है बच्चों दक्षिण, जिसको बोलते हैं साउथ। और इस साइड होगा आपका पूरब यानी ईस्ट, और ये होगा आपका पश्चिम वेस्ट। अब हम बात करते हैं, अगर जब हम बात करेंगे बच्चों उत्तर पूर्व, तो उत्तर पूर्व ये नॉर्थ हुआ और ये हो गया आपका पूर्व, तो ये हो गया आपका उत्तर और ये हो गया पूर्व, तो दोनों के बीच हो जाएगा उत्तर पूर्व, ठीक है, ध्यान रहेगा आपको, ये हो जाएगा उत्तर पूर्व। जैसे यहाँ पर दिया हुआ उत्तर पश्चिम, तो उत्तर पश्चिम कैसे लिखेंगे, ये हो गया आपका, ये हो गया आपका नॉर्थ यानी उत्तर, और इधर हो गया आपका पश्चिम, तो इसके बीच होगा उत्तर पश्चिम। इसी प्रकार से आप लोग निकाल लेंगे दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पूर्व, ठीक है। तो ये आपका दिशा का ध्यान ज्ञान आप लोग को होना चाहिए अच्छी तरह से। तो इस पेटी का जो विस्तार है कहाँ पर है, स्पेशली रूप से खंबात की खाड़ी। तो खंबात की खाड़ी मालूम है आपको, तो खंबात की खाड़ी जो है बच्चों, इस प्रकार से अगर भारत का नक्शा देखेगा तो यहाँ पर जो गुजरात के बगल में है ना गुजरात, तो वहाँ पर है आपका खंबात की खाड़ी। अरावली की श्रेणियाँ ये कहाँ पर है, राजस्थान में है। यहाँ पर क्या है, अलौह युक्त धातुएँ हैं, ठीक है। यहीं से क्या प्राप्त किया जाता है बच्चों, स्पेशली रूप से आपको संगमरमर याद रखना है। ताजमहल के लिए संगमरमर यहीं से लाया गया था, मकराना तट, कहाँ से, राजस्थान, मकराना, राजस्थान के मकराना से लाया गया था ताजमहल के लिए। कौन सा संगमरमर जो था आपका लाया गया था। धात्विक खनिज, अब हम लोग बात करेंगे कि कौन सा खनिज कहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। चलिए, धात्विक खनिज सबसे पहला है आपका लौह अयस्क, मैग्नीज, क्रोमाइट, क्रोमाइट, पायराइट, निकेल आदि धात्विक खनिजों के उदाहरण हैं। यह अधिकतर क्या है, उद्योगों के क्या है, आधार है, यानी उद्योग जो है इसी पर डिपेंड करता है, निर्भर करता है। तो सबसे पहला है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है लौह युक्त खनिज या लौह अयस्क, ठीक है, यानी लौह अयस्क के बारे में हम लोग पहले बात करते हैं। तो सबसे पहला है लोहा आधुनिक सभ्यता की क्या है, रीढ़ है, बैकबोन है, यह उद्योगों की क्या है, जननी है, ठीक है। जननी बोलते हैं बच्चों माता को। तो ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया था आपको, यानी कि जो है क्वेश्चन था बच्चों कि निम्नलिखित में से लोहा, लौह युक्त खनिज का उदाहरण कौन सा है, ये तो आपका आगे आ जाएगा बच्चों। उसके बाद एक बार क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि भारत का सबसे बड़ा यानी कि जो लौह युक्त खनिज होता है बच्चों अयस्क, ये कैसा होता है, अनवीकरणीय, यानी कि कोई भी आपका खनिज होगा ये अनवीकरणीय होगा, यानी समाप्य होगा, यानी ये आपका समाप्त हो जाएगा कुछ समय के बाद, इसको दोबारा हम लोग निर्माण नहीं कर सकते हैं। तो एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है, नवीकरणीय, अनवीकरणीय, समाप्य, इस प्रकार से था बच्चों। तो वहाँ पर 2021 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो वहाँ पर आपको मार देना था क्या, अनवीकरणीय, दोबारा इसका पुनर्चक्रण नहीं कर सकते हैं। और ये जो है आपका बच्चों लोहा को क्या माना गया है, आपका आधुनिक सभ्यता का रीढ़ माना गया है, इसे उद्योगों का जननी भी माना गया है, ठीक है। क्वेश्चन आपका पूछा गया था दो बार, 2019 और 2021, दो बार क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों कि किस खनिज को उद्योगों का जननी कहा जाता है? तो लोहा को जो है उद्योगों का क्या कहा जाता है? जननी। जननी मीन्स होता है बच्चों माता, यानी कि हर चीज़ का निर्माण में लोहा की आवश्यकता पड़ती है। आप अपने दैनिक जीवन में भी देख सकते हैं, ठीक है, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न आपका दो बार पूछ लिया गया है। आगे है कि जिसको बाद में कई प्रकारों द्वारा शुद्ध किया जाता है। भारत में शुद्ध लोहे की मात्रा के आधार पर तीन प्रकार के लौह अयस्क पाए जाते हैं। कितने प्रकार के लौह अयस्क पाए जाते हैं बच्चों? तीन प्रकार का। एक है आपका मैग्ने हेमेटाइट, मैग्नाइट, लिमोटा, लिमोनाइट, ठीक है, ध्यान रहेगा आपको, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट एंड लिमोनाइट, ठीक है। एक बार क्वेश्चन पूछा गया था आपको बच्चों कि जो है इसके टाइप के बारे में पूछा गया था, लौह अयस्क के नाम लिखें, लौह अयस्क के नाम लिखें। तो इस तीनों को अच्छी तरह से याद रख लेना है आपको और वहाँ पर लिख करके आ जाना है आपको। तो कौन कौन सा है? हेमेटाइट पहला, मैग्नेटाइट दूसरा, लिमोनाइट, ठीक है। लेकिन एक बार और क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों 2021 में ही ऑब्जेक्टिव के रूप में, निम्न में से कौन लौह युक्त खनिज का उदाहरण है? लौह युक्त खनिज, तो यहाँ पर से आपको एक ऑप्शन दिया गया था मैग्नेटाइट वाला, और वहाँ पर तीन ऑप्शन अलग अलग दे दिया था। जैसे एक दे दिया था बॉक्साइट, एक हो गया था अभ्रक, एक दे दिया था आपका कार्बन, इस प्रकार से दूसरा दे दिया था। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? मैग्नेटाइट आपका सही हो जाता है, ठीक है। 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में पूरे विश्व के लौह भंडार का कितना भाग है? एक चौथाई भाग अंकलित है, ठीक है। अब वितरण, लोहा का वितरण कहाँ कहाँ पर किस प्रकार से है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला है कि लोहा का जो सबसे ज़्यादा पाया था बच्चों, सबसे ज़्यादा इसका उत्खनन किया था कहाँ से? कर्नाटक से। कर्नाटक से कितना परसेंट? एक चौथाई, एक चौथाई मतलब 25% आपका उत्पादन जो है किसमें होता है, कहाँ होता है? कर्नाटक राज्य में। तो एक बार क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों, कर्नाटक से संबंधित क्वेश्चन था आपका कि भारत का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादन राज्य कौन सा है? 2021 में पूछा गया था, 2022 दोनों साल लगातार पूछ लिया गया बच्चों ये क्वेश्चन। तो इसलिए कौन सा है, इसमें कौन सा राज्य सही हो जाएगा? कर्नाटक यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पर कितने परसेंट? 25% लोहे का उत्पादन होता है। अकेले कर्नाटक उत्पादन करता है, भारत का सबसे बड़ा लोहा उत्पादक राज्य है, याद रहेगा आपको। छत्तीसगढ़ भारत का दूसरा सबसे बड़ा लोहा उत्पादक राज्य है, जो करीब देश का 20% लोहा उत्पादन करता है। उड़ीसा देश का कितना परसेंट? 19% लोहा का उत्पादन करता है। गोवा देश का चौथा उत्पादक राज्य है, जो 16% लोहा का उत्पादन करता है। और झारखंड जो है बच्चों देश का पांचवा राज्य है, जो 15% से अधिक लोहा का उत्पादन करता है। एक बार यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया गया था बच्चों कि झारखंड में जो उत्पादन होता है लोहे का, लोहा अयस्क का, इसके इम्पोर्टेंट शहर के नाम बताइए। तो यहाँ पर आप लोग नोट डाउन कर लीजिए बच्चों, आप लोग अपने कॉपी में। एक है आपका नोआमुंडी, ठीक है, कहाँ से लोहा उत्पादन किया जाता है, तो एक है नोहा, नोआमुंडी, एक है आपका जामदा। ये सब नाम लिख लीजिए बच्चों तीन चार। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है, कब पूछा गया था, तो ये क्वेश्चन आपका 2019 में पूछा गया था। तो आपका नोआमुंडी हो जाएगा, एक हो जाएगा जामदा, एक हो जाएगा बगिया बुरु, लिख लीजिए बच्चों, एक हो जाएगा बगिया बुरु और एक हो जाएगा बच्चों आपका गुआ, गुआ, ये हो जाएगा बच्चों। गोवा नहीं, गोवा तो आपका अलग हो जाएगा, ये गोवा तो अलग है बच्चों, गुआ ये है। तो ये झारखंड के जो है क्या है उत्पादक जगह सब है लोहा, लौह अयस्क का। अब आपका क्वेश्चन किस प्रकार से आता है, आ सकता है बच्चों कि लौह अयस्क का उत्पादन करने वाले चार राज्यों के नाम बताइए, इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा। तो आप लोग को याद रखना है इन सबको बारे में, ठीक है, खाली राज्य सबके बारे में याद रखना है, ये परसेंटेज आपको याद नहीं रखना है। पहला बड़ा जो राज्य है कर्नाटक, इसको खाली याद रख लेना है, और इम्पोर्टेंट रूप से आपको झारखंड के क्षेत्र के नाम याद रख लेना है। तो याद रहेगा आप लोग को ये सारा चीज़। आगे बढ़ते हैं, मैग्नीज अयस्क के बारे में जानते हैं, ठीक है बच्चों। यहाँ से कोई क्वेश्चन तो आपका छूटेगा नहीं और लौह अयस्क से है ना। आ-, आगे बढ़ते हैं, कौन सा है आपका कि मैग्नीज अयस्क। मैग्नीज अयस्क के उत्पादन का विश्व में रूस और दक्षिण अफ्रीका के बाद भारत जो है तीसरे स्थान पर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जल्दी नोट डाउन कर लीजिए, ये आपका ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, हंड्रेड प्लस टेन परसेंट आपका है ये क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा कि भारत में मैग्नीज का जो उत्पादन होता है ये कितने स्थान पर है, विश्व का कौन सा स्थान रखता है, तो विश्व का तीसरा स्थान रखता है। मैग्नीज का उपयोग जंगरोधी इस्पात बनाने तथा लोहा एवं मैग्नीज के मिश्र धातु बनाने के उपयोग में आता है। इसमें आपका क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, मैग्नीज का उपयोग पर प्रकाश डालें। 2012 में क्वेश्चन पूछा गया था कि मैग्नीज के उपयोगों के बारे में लिखें, तो आप लोग को तीन चार पॉइंट लिख देना है, उसमें स्पेशली रूप से यहाँ पर दिया हुआ है आपका इस, ठीक है। तो सबसे पहला उपयोग क्या है, जंगरोधी इस्पात बनाना, लोहा और किसके लिए, मिश्र धातु बनाने में प्रयोग करना। अब यहाँ से भी क्वेश्चन था बच्चों आपका कि इस्पात जो बनाया जाता है, इस्पात लौह अयस्क का, तो इसमें जो है मैग्नीज का एक टन अगर ब-, बनाया जाएगा बच्चों तो मैग्नीज का कितना वहाँ पर मात्रा दिया जाएगा, तो 10 किलोग्राम, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग, 10 किलोग्राम यहाँ पर दिया जाएगा एक मतलब कि टन इस्पात, इस्पात बनाने में। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था 2018 में पूछा गया था बच्चों, तो आपको ध्यान रखना है 10 किलोग्राम। शुष्क बैटरियों के निर्माण में, फोटोग्राफी में, चमड़ा एवं माचिस उद्योग में इसका उपयोग किया जाता है, किसका, मैग्नीज का। पेंट तथा कीटनाशक दवाओं के निर्माण में भी किया जाता है। भारत के कुल उत्पादन का 85% जो है मैग्नीज का उपयोग मिश्र धातु में किया जाता है, यानी सबसे ज़्यादा मात्रा का उपयोग जो होता है किसके लिए किया जाता है आपका, तो सबसे ज़्यादा आपका मिश्र धातु के निर्माण में किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसका वितरण कहाँ कहाँ पर है। तो भारत में जो है 1670 लाख टन मैग्नीज का संचित भंडार भंडार है। सबसे ज़्यादा कितना है? 1670 लाख टन। पूरे विश्व में जिम्बाब्वे के बाद भारत में ही मैग्नीज का सबसे बड़ा 20 परसेंट संचित भंडार है। उड़ीसा देश में, देश का लगभग कितना परसेंट? तो सैंतीस परसेंट मैग्नीज का उत्पादन करता है। ध्यान रखिएगा आप लोग, ये क्वेश्चन आपका आ सकता है कि बच्चों कि जो है सबसे ज़्यादा मैग्नीज का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो उड़ीसा है। महाराष्ट्र ये देश का लगभग एक चौथाई मैग्नीज उत्पादन करता है। मध्य प्रदेश ये देश का लगभग 21 परसेंट आपका उत्पादन करता है, जो कि कितने स्थान पर है? तीन, तीसरे स्थान पर है। तो मैग्नीज उत्पादन करने वाले राज्य को लिख लीजिए आप लोग अच्छी तरह से, उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा किसमें? उड़ीसा में। याद रहेगा आपको अच्छी तरह से, ये सबको आपको ध्यान रखना है बच्चों, ठीक है। तो आज का हम लोग क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं, ठीक है। आई थिंक अच्छी तरह से सारा चीज़ समझ में आ गया होगा आप लोग, किसी प्रकार की समस्या नहीं रही होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।